हेलो एवरीवन, आप सभी को करवा चौथ की ढेर सारी शुभकामनाएँ। दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि करवा चौथ में संपूर्ण पूजा सामग्री क्या-क्या होना चाहिए और हमें कितने करवा लेना चाहिए और क्या-क्या सोलह श्रृंगार में हमें करना चाहिए। आज की वीडियो में हम पूरा डिटेल में जानेंगे, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आप सबसे रिक्वेस्ट है, नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जितना हो सके वीडियो को शेयर करिएगा ताकि और किसी को भी हेल्प हो सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपको दोस्तों करवा चौथ में पूजा में क्या-क्या सामग्री आपको लेना है, चलिए जान लेते हैं। दोस्तों, यहाँ पे करवा चौथ में आपको तीन कलश लेना है, तीन करवा लेना है, तीन लोटा लेना। एक में हम कलश रखते हैं और एक माता पार्वती का करवा होता है और एक हमारा करवा होता है। दो करवा आपको लेना है और अपने सासू माँ के लिए एक सूट या साड़ी जो पहनती हैं वो ले लीजिए और श्रृंगार का सामान ज़रूर दान करिए माता पार्वती को। उसके बाद आप यहाँ पे जो मट्ठी वगैरह स्वीट जो पकवान बना रखे हैं घर में वो ले लीजिए या मार्केट से भी आप ख़रीद सकते हैं, मार्केट में भी बहुत ही आसानी से मिल जाता है। और करवा चौथ है तो चार चार का बहुत ही महत्व है, तो चार तरह के फ्रूट ले लीजिए या चार फ्रूट ले लीजिए। यहाँ पे दो दीपक लेंगे, बतासा लेंगे और यहाँ पे फूल लेना है, श्रृंगार का सामान लेना है। यहाँ पे कच्चा धागा है जनेऊ के लिए और मौली का धागा है वस्त्र स्वरूप के लिए। और देखिए श्रृंगार के सामान में आपको क्या-क्या लेना है, सिंदूर, बिंदी, आलता और पाउडर, काजल, लिपस्टिक, जितना आपको जुट सके ना उतना ले लीजिए। माता रानी खुश हो जाती है, बोलती हैं माता रानी के तथा शक्ति तथा भक्ति। अगर ज़्यादा श्रृंगार का सामान नहीं दान कर पाती हैं तो कम से कम चूड़ी, सिंदूर, बिंदी ज़रूर दान करिए। उसके बाद हम हल्दी, सिंदूर और चंदन ले लेंगे ले लेंगे पूजा के लिए और अक्षत और धूप अगरबत्ती ले लेंगे। उसके बाद आपको करवा चौथ का किताब लेना है और करवा माता का फोटो लेना है। उसके बाद गंगा जल आपको लेना है। यहाँ पे फिर से मैं दिखा देती हूँ, तीन करवे लेने, एक में आपको कलश रखना है, कलश रखेंगे और दो करवा लेते हैं। एक माता पार्वती का करवा होता है, एक में ड्राई फ्रूट होता है और एक में जल भरते हैं। ड्राई फ्रूट ये चीनी या मिठाई कुछ भी आप एक में भर सकते हो। और जो एक करवे में हम पानी भरते हैं, जिसमें हम पानी भरते हैं माता पार्वती का करवा होता है और जिसमें हम ड्राई फ्रूट, अनाज, चीनी, मिठाई भरते हैं वो हमारा करवा होता है। और एक में हम कलश स्थापना करते हैं तो वो हो गया। तीन करवा आपको लेना है। और उसके बाद चलनी लेनी है, चलनी का इसमें विशेष महत्व होता है और आपको नारियल भी चढ़ाना है इस व्रत में।
और इस तरीके से पूजा का सामग्री देखिए, बहुत ही आसान है और ज़्यादा कुछ झंझट नहीं है। आपको श्रृंगार का सामान लेना है, सफ़ेद कच्चा धागा लेना है, मौली का धागा लेना है, रोली, चंदन, हल्दी, कुमकुम और श्रृंगार का सामान, धूप, अगरबत्ती और करवा माता का फ़ोटो लेना है और करवा करवा चौथ का कथा का किताब लेना है और फूल लेना है, दो दीपक लेनी है और गंगा जल लेना है। इस तरीके से ये हमारा पूजा का सामग्री हो गया। और उसके बाद आपको पूजा में बैठने से पहले आपको सोलह श्रृंगार करना पड़ता है। तो सोलह श्रृंगार में आप क्या क्या कर सकते हो? मेहंदी दोनों हाथ में आपको रचाना है भर भर के और उसके बाद मेहंदी लगाने के बाद आपको चूड़ी भी पहननी है भर भर हाथ। चूड़ी पहनने के बाद आपको अपने पैरों में पायल, बिछुआ और उसके बाद मेकअप वगैरह करिए और काजल लगाइए और गला सेट, बिंदी, ये सब भी ना सोलह श्रृंगार में ही आते हैं। कान में जो बाली होता है वो भी सोलह श्रृंगार में ही आता है। मंगलसूत्र हो गया, गला सेट हो गया, पैरों में पायल हो गया, काजल हो गया, लिपस्टिक हो गया, सिंदूर हो गया, सब मिलाकर हम सोलह श्रृंगार करते हैं। और उसके बाद जो हम चुनरी ओढ़ते हैं वो भी सोलह श्रृंगार में ही आता है। तो ये करवा चौथ हो गया या तीज हो गया, अगर आप जिस पे आपकी शादी होती है ना, वो अगर शादी वाला कोई भी एक वस्त्र ज़रूर ले लीजिए, या फिर आप चुनरी ले लीजिए, या फिर कोई भी कपड़ा ज़रूर पहनिए, वो बहुत ही शुभ होता है। उसके बाद सोलह श्रृंगार करने के बाद करवा चौथ पूजा में बैठने से पहले हम सूर्य भगवान को डूबते हुए सूर्य को हम अर्घ देंगे। और अर्घ देने के बाद यहाँ पे आपको तुलसी जी में भी अर्घ देनी है। तुलसी जी माता हैं तो ठीक है, नहीं है तो सूर्य भगवान को डूबता हुआ सूर्य को अर्घ ज़रूर दीजिए। उसके बाद ही आप करवा चौथ पूजा में जाकर पूजा पे बैठिए, कथा पढ़िए और इस तरीके से आपको पैरों में विशेष करके महावर ज़रूर लगानी है। अगर आपके पास चांदी की बिछुआ है तो चांदी के बिछुआ पहन लीजिए, अगर चांदी के बिछुआ नहीं है तो आप कोई भी बिछुआ पहन लीजिए, मगर बिछुआ और पायल ज़रूर पहनिए क्योंकि बहुत ही शुभ होता है। उसके बाद बालों में गजरा लगा लीजिए। आजकल तो आर्टिफिशियल प्लास्टिक वाला गजरा लोग लगा रहे हैं, अगर आपको फूल का मिलता है ना तो और भी अच्छा होता है। यहाँ पे देख सकते हो पैरों में महावर लगाने के बाद कितना सुंदर लग रहा है। इस तरीके से पूजा में प्रॉपर तैयार होके पूजा में बैठिए। इस तरीके से हमारा फाइनल लुक है और प्रॉपर मेकअप पूरा तैयार होके सोलह श्रृंगार करके ही हमें करवा चौथ में या तीज में हमें बैठना चाहिए। एक करबे में हम जल भरेंगे, एक करबे में हम ड्राई फ्रूट और अनाज, मिठाई कुछ भी आप रख सकते हो जितने।
आशा करती हूँ आप सबको पसंद आई होगी। Thanks for watching. Happy Karva Chauth.